Hello friends, welcome to Naveen health care. आज के इस video में हम जानेंगे टीबी के मरीजों को क्या खाना चाहिए और क्या-क्या नहीं खाना चाहिए। आपसे रिक्वेस्ट है यह वीडियो एंड तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। सबसे पहले हम जान लेते हैं tuberculosis की बीमारी क्या है। tuberculosis, जिसे तपेदिक या क्षय रोग भी कहा जाता है, यह एक संक्रामक जीवाणु रोग है जो कि माइकोबैक्टीरियम tuberculosis जीवाणु के कारण होता है। एक संक्रामक एजेंट के कारण होने वाले अन्य बीमारियों की तुलना में टीबी संसार का दूसरा सबसे खतरनाक रोग है। यह हवा के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। दुनिया भर में टीबी के कारण मरने वाले लोगों की संख्या किसी भी अन्य संक्रामक बीमारी से कई गुना अधिक है। यह आमतौर पर मनुष्य के फेफड़ों को प्रभावित करता है। फेफड़ों के अलावा यह शरीर के बाकी हिस्सों जैसे कि मस्तिष्क, पेट, लीवर और रीढ़ की हड्डी में भी टीबी फैल सकती है। टीबी के मरीजों की सबसे बड़ी समस्या यह है कि tuberculosis के मरीजों को भूख नहीं लगती है, शरीर पूरी तरह से कमज़ोर हो जाती है। टीबी की बीमारी होने की सबसे बड़ी वजह यह है कि जिन लोगों की बॉडी कमज़ोर होती है उन लोगों में टीबी की बीमारी होने की संभावना बढ़ जाती है। टीबी के मरीजों में जब टीबी की दवाइयाँ चलती है, जिसके कारण मरीजों में गैस बढ़ना, मन घूमना, उल्टी होना, पेट में दर्द होना, भूख नहीं लगना, ये सभी समस्याएं टीबी के मरीजों में शुरुआती दिनों में देखने को मिलती है। फिर एक से दो महीने दवाई खाने के बाद ये सभी लक्षण कम हो जाते हैं। टीबी के मरीजों को इन कंडीशन में इस बीमारी से लड़ने के लिए अच्छी डाइट होना बहुत ज़रूरी है। ऐसे मरीज ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन का सेवन करें, मल्टीविटामिन और मल्टीमिनरल ज़रूर लें, हमेशा हेल्दी डाइट लें, खाना खाने की क्वांटिटी बढ़ाएं और भरपूर मात्रा में खाना खाएं। तो फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं टीबी की बीमारियों में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, टीबी के मरीजों को सबसे ज़्यादा प्रोटीन का सेवन करना चाहिए। प्रोटीन इन चीज़ों में सबसे ज़्यादा पाई जाती है, जैसे कि चिकन, मीट, मछली, अंडा, दूध, पनीर। साथ ही आप सभी प्रकार की दालें जैसे कि चना, मूंग, मसूर, अरहर, इन सभी दालों में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होती है। साथ ही आप दलिया और सोयाबीन भी ले सकते हैं। ये सभी चीज़ें प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है। साथ ही आप मल्टीविटामिन्स और मिनरल्स के लिए सभी प्रकार के फल और सब्जियां भी ले सकते हैं। फल और हरी सब्जियां खाने से इम्यून सेल्स को बढ़ाने में मदद मिलती है और इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। कुल मिलाकर टीबी के मरीजों को भरपूर मात्रा में प्रोटीन और पोषक तत्वों का सेवन करना चाहिए। अब हम जान लेते हैं टीबी के मरीजों को क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। टीबी के मरीजों को निकोटीन का सेवन नहीं करना चाहिए, जैसे कि खैनी, बीड़ी, सिगरेट, ड्रग्स, एल्कोहल, इन सभी चीज़ों का सेवन नहीं करें और, और शक्कर का सेवन नहीं करें, तली भुनी और मसालेदार चीज़ों का सेवन नहीं करें, कोल्ड ड्रिंक और ठंडी चीज़ों का सेवन नहीं करें। इन सभी चीज़ों को लेने से इम्यूनिटी सिस्टम लो होता है और टीबी से लड़ने की क्षमता कम होती है। साथ ही टीबी की बीमारी जल्दी क्योर करने के लिए नियमित रूप से दवाई लें, डेली एक्सरसाइज करें, अच्छी नींद लें, हेल्दी फूड का सेवन करें, रेस्ट करें और दिन में चार से पाँच बार खाना खाएं। इन सभी बातों को ध्यान में रखने से टीबी की बीमारियां जल्द से जल्द ठीक हो जाती है।
तो फ्रेंड्स, आप समझ गए होंगे टीबी के मरीजों को क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। इस video में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you watching for this video. जय हिंद, जय भारत।